स्वारोफेंट्स मेरा नाओ पुश्कुर आज मेरे पास डिजिटेक का एक लाइट वेट डीवी ट्राइपॉड या बजट ट्राइपॉड डीटी आर टूसिक्स्टी जीटी है और यह हम एमेजॉन से फॉर हंडड़ एन संथिंग रूपीज में पर्चेस किया है इसका प्र इसको आप अपने Android और iPhone दोनों के साथ यूज कर सकते हैं और उसको किस तरीके से connect करना है वो सब कुछ हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जहां से आप इस ट्राइपॉड को पर्चेस कर सकते हैं उसका लिंक हम विरो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं पड़ा पट से इस बॉक्स को हम उपन कर लेते हैं बागी बॉक्स के ऊबर आप देख सकते हैं इस ट्राइपॉड को किस-किस तरीके से यूज कर सकते हैं जो भी इसका highlighted features है वो सब कुछ जो वो mention किया हुआ है इस तरीके का आपको एक mobile phone holder मिल जाता है इस tripod के साथ और यह जो mobile phone holder है यह spring loaded वाला mobile phone holder है इस mobile phone holder को आप दो साइड से mount कर सकते हैं इस mobile phone holder के टॉप पे अगर आप external mic या external light यूज कर रहे हैं तो वो भी आप mount कर सकते हैं नेक्स यहां पर फटाफेट्सर में इस tripod और यह जो Bluetooth remote मिलता है इसको बाहर निकाल लेते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं यह इस तरीके का Bluetooth remote है इसको इस तरीके से pair करना है और इसके बारे में वीडियो में आगे बात करते हैं सबसे पहले यहां पर quickly इस tripod को देख लेत है यह भी आप इस तरीके से rotate कर सकते हैं और इस तरीके के mini tripod में हम first time देखे हैं कि यहां पर आपको detachable head का option मिल जाता है यहां पर आपको एक button दिया गया है इस button को press करके यह जो head है इस head को आप बाहर निकाल सकते हैं इस तरीके से detach हो जाता है और वापस से आप इसको इस तर mobile holder को open नहीं करना चाते हैं तो directly जो है आप इस button को press करेंगे इसको इस तरीके से बाहर निकाल सकते हैं इसके अलावा इस tripod से related कोई भी आपका doubt हो query हो आप comment section में पूछ सकते हैं अब फटा-फट से हम लोग इस Bluetooth remote को देख सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि दो button है एक तो camera 360 और iOS लिखा हुआ है और दूसरे वाले पर Android लिखा हुआ है यहां पर आपको LED बटन मिल जाता है साइड में यहां पर आपको एक on-off button मिल जाता है तो इसके थू जो है आप इस Bluetooth remote को on कर सकते हैं on करते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि light इस तरीके से blink कर रहा है इसको off करते हैं back side में अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपको बैटरी के लिए compartment दिया गया है इसमें आप CR2032 बैटरी जो है वो यूज कर सकते हैं अब quickly देख लेते हैं कि Bluetooth remote को कैसे आप अपने Android या iPhone के साथ pair कर सकते हैं सो यहां पर नीचे मेरा Android phone रखा हुगा है सबसे पहले तो आपको इस Bluetooth remote को on कर लेना है on करते हैं आपका Bluetooth remote इस तरीके से light blink करेगा और यह pairing mode में आ जाएगा उसके बाद जो है आपको अपने Android phone के Bluetooth setting में आ जाना है और यहां पर आपको AB shutter 3 के नाम से यह remote जो है वो शो करेगा जस इसके उपर tap करना है और फिर आपको इसको pair कर लेना है and that's it आपका यह जो Bluetooth remote है आपके Android phone के साथ connect हो जाएगा जब आप किसी भी और screen पे होंगे तब आप इन में से किसी भी button को अगर प्रेस करते हैं तो आप volume को increase कर पाएंगे बट अगर आप camera app use कर रहे हैं उस case में अ आप हो जाएगा इसी तरीके से अगर आप photo mode में है तो इस तरीके से जो है आप photos जो है वो click कर सकते हैं फिर चाहे आप Android वाला button प्रेस कीजिए या iOS वाला button प्रेस कीजिए और यह जो Bluetooth remote है यह हर एक mode के साथ work करता है portrait mode हो या फिर कोई भी और आप mode use कर रहे हो वहाँ पे आ सकते हैं जैसे अगर हम यहाँ पे night mode में है तो यहाँ पे भी यह जो Bluetooth remote है यह properly work कर रहा है तो आपको कभी भी rear camera से अगर group photos लेना है और उस photo में आप चाहते हैं कि आप खुद भी present हो तो आप इस Bluetooth remote का use कर सकते हैं selfie camera से अगर आपको photos capture करना है और आप चाहते हैं कि आपका phone जो वो थोड़ा सा दूरी पे रहे front camera से आप photos capture करना चाहते है तो वहाँ पे भी आप इस remote को use कर सकते हैं अब next देख लेते हैं किस तरही किस इस Bluetooth remote को आप अपने iPhone के साथ use कर सकते हैं बढ़ हम आपको बता दें कि इस Bluetooth remote को आप एक समय पे किसी एक device के साथ ही use कर सकते हैं तो पहले हम को इसको अपने Android phone से जो आपने डिसकनेक करना होगा तो यहाँ पे Bluetooth off करते है Bluetooth off करते हैं आप देखेंगे कि यह जो Bluetooth remote है again pairing mode में आ चुका है अब यहाँ पे quickly जो है na Bluetooth setting में आ जाते हैं तो यहाँ पे Bluetooth icon पे long tap करेंगे Bluetooth setting में आएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे कि other devices में या available devices में again AB shutter 3 यहाँ पे show कर रहा है यहाँ पे अगर आप camera app यूज करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चाहें Android वाले button पे प्रेस करें या फिर iOS वाले button पे प्रेस करें यह जो camera shutter यह properly work कर रहा है इससे आप video recording कर सकते है start और video recording को कर सकते है end इसके लावा slow motion mode में या किसी भी mode में आप चाहें तो इस Bluetooth remote को properly use कर सकते है अपने iPhone as well as Android phone के साथ यहाँ पे time lapse start हो गया और इसके बाद button को press करते ही time lapse end हो गया जरूरी नहीं है कि आप iOS के साथ यूज कर रहा है तो सिर्फ iOS वाला button ही work करेगा So friends यही था Digitec का Lightweight DV tripod DTR-260 GT और यह जो Bluetooth remote है आपको इस tripod के साथ free of cost मिलता है मतलब यह पूरा package जो है यह आपको under 500 rupees मिल जाएगा जहांसे आप इस tripod को purchase कर सकते हैं अगेन हम आपको बता दें कि उसका link हम video description में दे दिया है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को like कर सकते हैं चानल को subscribe कर सकते हैं कोई भी doubt हो, query हो इस remote के regarding, इस tripod के regarding comment section में पूछ सकते हैं till the next video में बाबाई, जाहिए लिए